Hello and welcome, way maker में आपका स्वागत है। मैं हूं वानी बाचित और मैं आपके लिए लाया हूं इस वीडियो में JoothanADalitsLife Part 2। अगर आप लोगों ने, आ, फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है जिसमें मैंने डिस्कस किया है कि अबाउट the author Valmiki ji के बारे में, उसमें मैंने बताया है आप लोगों को कि अगर आपने वो नहीं देखा तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और कमेंट। चलो दोस्तों हम शुरू करते हैं JoothanADalitsLife. Our house was adjacent to Chandraban Taga's ghar और काउशेड। तो वाल्मीकि जी कहता है अपनी बायोग्राफी में, इस Joothan में क्या कहता है कि जो हमारा घर था, किसका घर था? आ, वाल्मीकि जी का। वो कहता है कि वो किसके करीब था? वो चंदरबन तागा के घर और, आ, उसके तबेल खाने के करीब था। Next to live lived the families of Muslim weavers. तो इसके बाद कौन रहते थे? इसके बाद रहते थे जो मुस्लिम वीवर्स थे वही रहते थे। Right in front of Chandraban Taga's ghar was a little johri, a pond which had created a sort of partition between Chohra's dwelling and the village. तो जो चंद्रबन तागा था इसके घर के सामने एक, एक बड़ा सा, एक छोटा सा एक जोरी था, एक तालाब था, एक पौंड था। तो जिसने पा-, जिसने डिवाइड, डिवाइड किया था किनको, जिसने, जिसने सेपरेट किया था चोहराज के घरों को और बाकी विलेज को, ठीक है। The name of the johri was Dobawali. इस तालाब का नाम क्या था? इस तालाब, इस जोहरी का नाम क्या था, क्या था इन्होंने रखा था? इन्होंने रखा था इसका नाम डोबावाली। It is hard to say how it got the name Dobawali. तो ये बहुत मुश्किल कहना है कि इसका नाम के इस, इस जोहरी का नाम डोबावली कैसे पड़ा। Perhaps because its shape was that of a big pit. शायद इसलिए कि जो इसकी जो शेप थी, ठीक है, तो वो किसके मानंद थी? एक बड़े, आ, गड्ढे के मानंद। One on one side of the pit were the high walls of, uh, the brick homes of Tagas. तो ए, इस गड्ढे के एक तरफ से बड़े-बड़े दीवार थे, अ, ईंटों के दीवार थे, किन के घरों की? तागास के घरों की। At the right angle to these were the day walls of the two or three homes of Jinwaras. तो इसके जो राइट एंगल में किस किन के घर पाए जाते थे, किन के दीवार पाए जाते थे? जिनवाराज के। After these three, uh, were more homes of the Taga. तो इसके बाद आते थे और कोई दो या तीन चार घर किन के? तागाज के, इस पिट के, uh, आगे पीछे।
On the edges of the pond were the homes of Chohras. जो इस, जो ये पोंड था, जो ये जोहरी थी, इसके किनारों पे कौन रहते थे, इसके एजेस पे कौन रहते थे? यही चोहरास। जो चोहरास कौन लोग हैं यहाँ पे? तो चोहरास वो लोग हैं जिनसे कौन बिलोंग करता है? OmprakashValmiki. ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। All the women of the village, young girls, older women, even the newly married brides. तो इस गांव की हर एक औरत, वो छोटी बच्ची हो या बूढ़ी औरत हो या न्यूली मैरिड हो, ठीक है, would sit in the open spaces behind these homes at the edges of the pond to take shit. तो वो इसी के, वो अपने घरों के पीछे इसी आ, पोंड के किनारों पे वो टॉयलेट करते थे। Not just under the cover of darkness but even daylight. तो वो सिर्फ वो रात में वो वहाँ पे टॉयलेट नहीं करते थे, बट वो दिन, दिन की वो सूरज की रोशनी में भी वो, वो टॉयलेट वहाँ पे करते थे। The parda observing Tyagi women, their faces covered with their saris, shawls around their shoulders, found relief in the open latrine. जो तागी वुमेन होती है तो वो पर्दा करती है, बट वो क्या करती है, वो भी इसी तरह से जैसे बाकी औरतें यहाँ पे इस पौंड के किनारों पे टॉयलेट करती हैं, वैसे वो करती है। वो सिर्फ अपने, अपने ऊपर साड़ी लगाते हैं, वो बाकी वो ओपन ही रखते हैं। They sat on the Dobawali shores without worrying about decency, exposing their private parts. वो उनको वो उनको अपने प्राइवेट पार्ट्सों का ख्याल नहीं था, वो एक्सपोज करते थे। टॉयलेट के दौरान वो एक्सपोज करते थे, चाहे वो रात में करते हो या दिन में। They sat on, okay, all the quarrels of the village would be discussed in the shape of round table conference at the same spot. तो जो भी गांव के मसले मसाइल है, जो भी हुआ था, वो इसी दौरान ये औरतें आपस, आपस में क्या डिस्कस करते थे, जैसे कि कोई राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लगे, लगे, आ, लगी हुई हो। There, okay, there was a muck strewn everywhere. तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा बदबू, बदबू फैली होती थी हर जगह। The stench was so overpowering that one should choke within a minute. तो इतनी तेज़ बदबू थी, इतनी तेज़, इतनी गंदी बदबू थी कि इंसान एक मिनट में वहाँ पे दम तोड़ सकता था। The pigs wandering in narrow lanes, naked uh, children, dogs, daily fighters. This was environment of my childhood. ये आप वाल्मीकि अपने एनवायर अपने चाइल्डहुड के एनवायरनमेंट के बारे में कहता है कि जो, जो यहाँ जो ये डोबावली के शोर्स थे, वहाँ पे पेशाब ही पेशाब था, और वहाँ पे कौन खेल रहे थे, वहाँ पे बच्चे खेल रहे थे, वहाँ पे जंगली सुअर घूम रहे थे, वहाँ पे लड़ाई झगड़े हो रही थी। वो कहता है कि यही मेरे, यही मेरी क्या चाइल्डहुड का एनवायरनमेंट, यही मेरी बच-, इसी, इसी तरह से मेरा बचपन पला बड़ा है इसी गंदगी में। If the people who call the caste system an ideal social arrangement had to live in this environment for a day or two, they would change their mind. तो अगर कोई शख्स कहता है कि ये जो ग-, जात पात है ये सही है, ठीक है, तो अगर वो इस एनवायरनमेंट में रहेगा जिसमें मैं, मैंने बचपन गुजारा है, तो वो, वो क्या अपनी, वो अपनी जो सोच क्या बदल देगा, वो अपनी सोच डेफिनेटली बदल देगा।
Our family lived in the Chohra Basti.
वाल्मीकि जी कहता है कि जो मेरी फैमिली थी वो कहाँ पे रहती थी, जो हम, हम कहाँ पे रहते थे, हम रहते चोहरा बस्ती में। Five brothers, one sister, two chachas, one tau and his family. तो ये कहता है कि हम पांच भाई थे, एक बहन थी, दो, एक ताऊ था और एक, अ, चाचा था और उनकी फैमिली, ठीक है। चाचा एंड ताऊ लिव सेपरेट, जो चाचा और ताऊ था वो सेपरेटली रहते थे, उनके फै-, उनके घर अलग-अलग थे। Everyone in the family did some or other work. तो इस गा-, घर में कोई ना कोई काम करता था। हर एक जो जितने भी मेंबर्स थे हमारे फैमिली में वो बेकार नहीं थे घर में बैठे हुए, वो कोई ना कोई वो काम करते, करते रहते थे। Even then we did not manage to get two decent meals a day. तो फिर भी हमें, आ, बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी दो वक्त रोटी के लिए, हम बहुत ज़्यादा तड़-, तड़पते थे, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी हमें दो वक्त की रोटी के लिए। We did all sorts of work for the Tagas. तो हम ये कहते, वाल्मीकि कहता है कि हमें बहुत ज़्यादा, हमें काम करना पड़ता था किन के लिए, बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता था किन के लिए, तागाज के लिए। ये तागाज लोग कौन थे? तागाज थे अपर कास्ट के लोग, अमीर लोग, यानी कि ऊंचे कास्ट के लोग थे ये लोग। Include, including cleaning, agriculture and general labour. तो क्या क्या काम करना पड़ता था इनके यहाँ, तागाज के यहाँ को साफ सफाई, खेती बाड़ी या और कोई भी मजदूरी। We often, we would often have to work without pay. हाँ, कभी कभार हमें पैसों के बगैर, मजदूरी के बगैर हमें काम करना पड़ता था। Nobody dared to refuse unpaid work for which we got neither money nor grain. कोई भी इनकार नहीं कर सकता इस अनपेड वर्क, वर्क के लिए, ना इस, ना इस, इसमें ना हमें कुछ मनी मिलता था, पैसा मिलता, कोई हमें खाना पीना मिलता था। Instead we got sworn at and abused. But हमें क्या, हमें क्या झेलना पड़ता, हमें बेइज्जती, बस हमें सिर्फ क्या बेइज्जती झेलनी पड़ती थी, डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ता था। They did not call us by our names. जो अपर कास्ट के लोग थे लाइक तागास, वो हमें अपने नाम से नहीं बुलाते थे, ठीक है। If a person were older then he would be called ओई चोहरे। अगर कोई बूढ़ा, बूढ़ा आदमी होता था, बुजुर्ग होता, उसको, उसको किस नाम से पुकारते थे, ओई चोहरे। Uh, if the person were younger or the same age then uh, Abe Chohri was used. अगर कोई इंसान, uh, अगर कोई चोहरा क्या न, uh, छोटा हो या सेम एज के, तो उसे किस नाम से बुलाया जाता था, ए चोहरे से, ठीक है।
Untouchability was so rampant that while it was considered all right to touch dogs and cats or cows and buffaloes, if, if one happened to touch a chohra, one got contaminated or polluted. ये कहता था कि अनटचेबिलिटी, अछूतपन इतना ज्यादा था, इतना अगर कोई कहता था कि हम कुत्ते को भी छू सकते हैं, गाय को भी छू सकते हैं, भैंस को भी छू सकते हैं, तो अगर मट बट हम किसको नहीं छू सकते, हम चोहरा को नहीं छू सकते हैं, हम चोहरा को नहीं छू, अगर हमने चोहरे को छुआ है तो हम पोल्यूटेड हो जाएंगे, ठीक है, तो हम इम्प्योर हो जाएंगे। तो इनका ये एक इन, इन अपर कास्टों का एक बिलीफ था कि अगर हमने चोहरे को छुआ तो हम गंदे हो जाएंगे। The Chohras were not seen as human, तो इन चोहराओं को इंसान नहीं समझ, समझ, समझा जाता था, इन चोहराओं को एज ह्यूमन ट्रीट नहीं किया जाता था। They were simply things for use, ये बस क्या एक चीज़ थी जिसको यूज़ किया जाता था। Their utility last until the work was done, तो जब इनका मकसद ख़त्म हो जाता था तो वो फिर किसी के काम नहीं थे ये चोहरा। तो ये बड़े लोग, ये तागास, ये अपर कास्ट लोग इनको ये सब काम करवाते थे, जब इनका काम ख़त्म हो गया तो इनको ये फिर देखते तक भी नहीं थे। Use them and then throw them away, तो इनको ये पहले इस्तेमाल करते फिर वो फेंक देते थे, ठीक है। एक इनकी मिसाल एक चिंगम की थी, यानी कि चिंगम हमने खाया उसका मिठास ख़त्म हो गया फिर हम वो फेंकते थे। इसी ही मिसाल किन की थी, चोहराज की थी, ठीक है। A Christian used to visit our neighbourhood, तो वाल्मीकि साहब कहते थे कि एक क्रिश्चियन आदमी हमारा, हमारे यहाँ पे, हमारे नेबरहुड में आता था, हमारी बस्ती में आता था। His name was Sevak Ram Masihi, और उसका नाम, उस क्रिश्चियन, क्रिश्चियन का नाम क्या था, उस क्रिश्चियन का नाम था Sevak Ram Masihi. He would sit with children of the Chohras around him, तो वो चोहराओं के इन बच्चों के आसपास बैठता था। He used to teach them reading and writing, वो उनको सिखाता था पढ़ना और लिखना। The government school did not allow the children to enroll, क्योंकि जो गवर्नमेंट स्कूल थे वो चोहराज, वो लोअर अनटचेबलों को अपने स्कूल में एडमिशन नहीं देते थे। My family sent only myself to Sevak Ram Masihi, तो मेरी फैमिली ने बस मुझे ही भेजा किसके पास पढ़ने लिखने, इस सेवक राम मसीही की जो क्रिश्चियन था। My brothers were all working, मुझे ही क्यों, because जो मेरे भाई थे, बाकी भाई थे वो कहाँ पे थे, वो मजदूरी कर रहे थे, वो काम काज कर रहे थे। There was no question of sending our sister to school, और ये क्वेश्चन ही नहीं उठता, ये सवाल ही पैदा नहीं होता था कि हम अपनी बहन को कहाँ पे भेजें, स्कूल में भेजे। क्यों? क्योंकि जो उनको लगता था कि ये इन गर्ल्स को नहीं पढ़ना चाहिए था, इसी यही जो यही सारा बिलीफ था इनका। तो इसी वजह से कहता था कि जो मेरी जो बहन थी तो उसको स्कूल भेजने का कोई सवाल ही नहीं उठता था।
I learn my alphabets in Master Sevak Ram Masih's open air school. जो मैंने जो लिखना पढ़ना सीखा कहाँ पे, इस, आ, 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 सेवक राम मसीह के ओपन स्कूल में। ओपन स्कूल क्योंकि ये कहीं भी पढ़ा, ओपन ग्राउंड में पढ़ा, पढ़ाता था, कोई स्कूल इसका नहीं था। आ, एस स्कूल विदाउट मैट्स और रूम्स, ये स्कूल था किसके, चटाइयों के बगैर, बिछाई के बगैर और दीवारों के बगैर, ठीक है। One day Sevak Ram Masih and my father had an argument. एक दिन, एक दिन थो-, थोड़ा छोटा मोटा सा झगड़ा हुआ किसके बीच, सेवक राम मसीह के दरमियान और मेरे पिताजी के दरमियान। My father took me to the basic primary school. तो मेरे बाप ने मुझे उठाया और कहाँ पे उसने मुझे दाखिला, आ, पढ़ने के लिए भेजा, आ, बेसिक प्राइमरी स्कूल में। There my father begged Master Harpal Singh. तो वहाँ, वहाँ, आ, मेरे पिताजी ने, मेरे बाप ने वहाँ पे किसके सामने हाथ जोड़े, आ, मास्टर हरपाल सिंह के। Master ji, I will be forever in your debt. ये कहता है कि इस, जो इसका पिताजी है वाल्मीकि का जो फादर है वो किसके सामने आवजारी कर रहा है, भीख मांग रहा है, किसके सामने, मास्टर हरपाल सिंह। और कहता है कि मास्टर साहब मैं हमेशा आपका कर्जदार रहूंगा, मैं आपका हर हमेशा जिंदगी भर मैं आपका कर्जदार रहूंगा। If you teach this child of mine letter or two, अगर आप मेरे, इस मेरे बच्चे को, आ, अगर इसको आप एक दो हरफ पढ़ाओगे, मीन्स कि अगर आप इसको अपने स्कूल में एड-, एडमिशन दोगे, ठीक है।
Master Harpal Singh asked us to come the next day.
तो मास्टर हरपाल सिंह ने हमें बोला कि सुबह आ जाओ। My father went, मेरा बाप गया। He kept going for several days, बहुत दिनों तक वो वहाँ के चक्कर लगाता गया। Finally one day I was admit to the school. तो मुख्तसर, आ, एक दिन मुझे वहाँ पे एडमिशन मिल गया। The the country had become independent eighty years ago. अस्सी साल पहले, आ, हिंदुस्तान को आज़ादी मिल चुकी थी। Gandhi ji uplifting of the untouchables was resounding everywhere. जो गांधी जी का जो नारा था अपलिफ्टमेंट फॉर the Harijans और दलित्स और आउटकास्ट्स, वो, आ, आ, देश भर में गूंज, गूंजती थी। आ, देश भर में वही आवाज़, वही नारे लगा, ल-, लगे हुए थे। Although the doors of the government school had begun to open for untouchables, तो आ, बहुत सारे स्कूलों ने इन अनटचेबल्स के लिए एडमिशन खोल के रखा था। The mentality of ordinary people had not changed much. मगर जो आम लोग थे, आम लोग थे, उनकी जो सोच थी वो अभी चेंज नहीं, पूरी तरह से वो चेंज नहीं हुई थी। I had to sit away from the others in the class. तो जब मुझे वहाँ पे दाखला मिला इस बेसिक प्राइमरी स्कूल में, तो मुझे कहाँ पे बैठना पड़ता था? तो मुझे सबसे अलग बैठना पड़ता था मुझे। And too far on the floor. तो किस पे?
बैठना पड़ता, मुझे फ्लोर पे बैठना पड़ता था मुझे, ठीक है। The mat ran out before reaching the spot, क्योंकि क्योंकि इसे फ्लोर पे बैठना पड़ता, because जो चटाई होती थी उसको वो नहीं देते थे, क्योंकि वो वहाँ जहाँ जहाँ पे बैठता था वहाँ पे वो चटाई नहीं पहुँचती थी। क्यों ये दूर बैठता था? Because he was चोहरा, क्योंकि वाल्मीकि जी कौन था? वाल्मीकि जी एक अनटचेबल था। ये कहते ये इसे इसीलिए दूर रखते थे, इसलिए इसी इसको इसीलिए दूर बिठा क्योंकि हमें इसके टच ना हो, ठीक है। Some sometimes I would have to sit way behind everybody right near the door. कभी कभार मुझे क्या करना, मुझे मुझे सबके पीछे बैठना पड़ता था दरवाजे के नज़दीक। And the letters on the board from there smeared faded. मगर और वहाँ पे क्या दिक्कत होती थी, जो मास्टर साहब, जो टीचर जो बोर्ड पे वो लिखता था वो मुझे आ, अच्छी तरह से वो दिखाई नहीं देते, क्योंकि मैं बहुत पीछा पीछे होता होता था, मुझे साफ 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 वो बोर्ड के अल्फाज मुझे दिखाई नहीं देते थे।
Children of Tagis would tease me by calling me चोहरे का। जो ये तागाज के बच्चे थे, जो हायर कास्ट के लड़के थे हमारे स्कूल में या हमारी बस्ती में, वो मुझे क्या तंग करते थे, ताने देते थे और किस नाम से पुकारते थे, चोहरे का करके पुकारते थे। Sometimes they would beat me without any reason, और कभी कभार वो मुझे मारते थे किसी वजह के बगैर। This was an absurd tormented life, ये यही आ, एक वो तकलीफ दा ज़िंदगी थी that made me introverted and irritable, जिस जिसने मुझे शर्मीला बनाया और चिड़चिड़ा बनाया। If I got thirsty in school, अगर मुझे स्कूल में प्यास लगती थी, then I had to sit near the hand pump, तो मुझे कहाँ पीनी पड़ती थी ये हैंड पंप में, नलके नलके में। The boys would beat me in any case, जो ये लड़के थे ये मुझे कभी भी मार सकते थे और without any reason. But the teachers also punished me, जो और जो ये उस्ताद थे ये भी मुझे मारते रहते थे। All sorts of stratagems were tried, so जो सारे हरबे आजमाए गए, सारे स्कीम्स आजमाए गए, so that I would run away from the school, ताकि मैं ये स्कूल छोड़ दूँ, and take up the kind of work for which I was born, और वही काम करूँ जिसके लिए जिसके लिए मैं पैदा हुआ था, मतलब झाड़ू पोछा करना। क्योंकि ये एक चोहरा था, जो चोहरा कास्ट था वो क्या कर रहे थे, वो तागाज की खिदमत कर रहे, उनकी उनके, उनके पास मजदूरी कर रहे थे, तो उसके कहते थे कि ये भी यही यही काम करे, इसको क्या पढ़ने लिखने की मजबूरी है। According to these proprietors, my attempts to get school were unwarranted. तो इन हरबों के हरबों के अकॉर्डिंग, इन प्रिपेरेटर्स के अकॉर्डिंग, ये मतलब ये मेरी जो इस स्कूलिंग थी ये अब अनवारंटेड बन गई। क्या अनवारंटेड बन गई? क्यों बन गई अनवारंटेड? बिकॉज मुझे इतनी सख्ती ये पहुंचाती थी कि मैं, मैं कभी भी स्कूल छोड़ सकता था।
राम सिंह एंड सुखम सिंह
Were also in my class. जो राम सिंह और सुखम सिंह थे ये भी मे-, मेरे साथ ही पढ़ रहे थे, हम एक ही क्लास में पढ़ रहे थे। Ram Singh, Ram Singh was Chamar and Sukham Singh was Jinwar. जो राम सिंह चमार था और सुखम सिंह बाई कास्ट क्या था? जिनवार था। Ram Singh father and mother worked as agriculture labour. जो राम सिंह के जो माता पिता थे वो क्या काम कर, वो एग्रीकल्चर लेबर्स काम एज ए काम कर रहे थे, वो मतलब किसान वो थे, ठीक है। और Sukham Singh fathers was a peon in the inter college. जो ये सुखम सिंह थे उसका बाप क्या था, वो पियान था इंटर कॉलेज में। The three of us stayed together, हम तीनों ने इकट्ठे इकट्ठे पढ़ा, ग्रू अप टुगेदर, इकट्ठे बड़े हो गए। Experience sweet and sour moments of childhood together, जो हमें हमारी खुशी और गम थे हमने एक, एक दूसरे के साथ बांटे और इसी गम और खुशियों के, खुशियों को देख देख कर हम बड़े हो गए। All the three of us were very good in our studies, और हम तीनों अच्छे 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 खासे पढ़ रहे थे, हम अच्छे थे अपनी पढ़ाई में। Our lower caste began dogged us every step, but जो हमारे जो ये नीचा, जो हमारे जो लोअर कास्ट था इसने हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचाई हर ज़िंदगी के हर एक मुकाम पर।
Barla village also had some Muslim Tyagis who were called Tagas as well. जो ये बारला विलेज था, जो बारला विलेज किसका गांव? ओम प्रकाश जी का। तो वहाँ पे कुछ मुस्लिम त्यागीज भी रहते थे और उनको तागाज भी कहा जाता था। The behaviour of these Muslim Tagas was just like that of Hindu Tagas. जो हिंदू तागाज का हमारे साथ रवैया था, बिहेवियर था, वही आ, वही मुस्लिम, वैसे मुस्लिम भी हमें ट्रीट करते थे, वही मुस्लिम तागाज भी हमें ट्रीट करते थे। If we ever went out of wearing neat and clean clothes, अगर कभी कभार हमने अच्छे और साफ कपड़े पहने हो, we had to hear the their taunts that pierced deep inside like poisoned arrows. तो हमें उनके ताने सुन, सुनने पड़ते थे जो हमें एक जहर आलूदा तीर की तरह चुभते थे, बहुत ही तकलीफ पहुंचाते थे। We if we went to to the school in neat and clean clothes, अगर हम स्कूल जाए किसमें, साफ और नए कपड़ों में, then our class fellow said, तो जो हमारे क्लास फेलो थे वो कहते थे अबे चोहरे। क्या कहते थे वो? अबे चोहरे का। He has some dressed in a new clothes, तो अबे चोहरे का आपने नए कपड़े पहने हैं।
If one went wearing old and shady clothes, अगर हम जाते थे पुराने फटे हुए कपड़े पहनकर स्कूल, then they said, तो वो क्या, वो कहते थे अबे चोरे का get away from you stink, तो वो कहते थे अबे चोरे का यहाँ से दफ़ा हो जा, आपसे बदबू आती है। Okay, this was our no win situation, तो किसी भी हालात में हम क्या खुश नहीं थे, किसी, किसी भी हालात में हमारी जीत नहीं थी। We were humiliated whichever we have dressed, तो हमें बेइज्जती उठानी पड़ती थी किसी भी, हर एक सूरत में, जैसे अगर हम नए भी कपड़े पहने या आ, पुराने कपड़े पहने, कोई, कोई वारा नहीं था, हमें, हमें, हमें ये ह्यूमिलेशन झेलनी पड़ती थी दोनों सूरतों में। I reach it fourth. Om Prakash ji कहते हैं कि जब मैं चौथी कक्षा तक पहुंच गया, फोर्थ क्लास तक हम पहुंच गए, headmaster Bishambar Singh had been replaced by Kaliram. जो हेडमास्टर बिशंबर सिंह था उसको अब रिप्लेस किया था किसने, कालीराम ने। तो उसकी जगह कौन आया था हमारे स्कूल में headmaster Kaliram. Along with him had come another new teachers. Kaliram के साथ कुछ और नई उसातिज़ा हमारे स्कूल में आ गए थे। After the arrival of these two, इन दोनों के आने के साथ, को इन दोनों को आने के साथ, एक कालीराम और कुछ नई उसातिज़ा, the three of us fell on terrible times, और हम तीनों अब मुश्किलात में पड़ने वाले थे। कौन तीनों? राम सिंह, सुखम सिंह और Om Prakash ji. We would be thrashed at the slightest excuses, तो हमें बहाने बना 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 के हमें मारा, मारा जाता था, पीटा जाता था, और अगर हमें थोड़ी सी भी गलती होती बहुत ज़्यादा सज़ा हमें उसे भुगतनी पड़ती थी। Ram Singh would escape once in a while, तो ये राम सिंह था वो कभी कभी बच जाता था इस मारपीट से। But Sukham Singh and I got beaten almost, मगर जो सुखम सिंह और मैं था हमें बे रोज़ ये मार खानी पड़ती थी। I was very weak and sickly those days, और इन दिनों में बहुत ज़्यादा दुबला पतला था और मैं बहुत ज़्यादा नाजुक और कमज़ोर था। Sukham Singh had developed a boil on his belly just below his ribs. Om Prakash ji कहता है कि जो मेरा दोस्त सुखम सिंह था उसके पेट पे एक दाना या जख्म लगा हुआ था, निकला हुआ था, ठीक है। While in the class he used to keep his shirt folded up so as to keep the boil uncovered. जब वो क्लास में बैठता था तो वो अपनी शर्ट को अन इससे इससे दूर रखता था इस जख्म या दाने से, ताकि इस पे ना पड़े। This way the shirt could be kept clear of the pus. On the other hand the boil protected from the blows of the teacher. ये क्यों इस इसको अनकवर्ड, इस ये अपनी शर्ट फोल्डेड क्यों रखता था इस जख्म के सामने? Because इससे जो इससे इस दाने से जो ये पस निकलता था, गंदा खून निकलता था, ये शर्ट इससे बच जाती थी। और इसका दूसरा पर्पस ये था कि अगर उस्तादों ने ये देखा, टीचर्स ने ये जख्म देखा, तो वो यहाँ पे नहीं मारेंगे, ठीक है।
One day while thrashing Sukham Singh the teacher's first hit fist hit the boil. जब एक दिन जब उस्ताद सुखम सिंह को मार रहा था, पीट रहा था, तो उसकी जो फिस्ट थी तो वो कहाँ पे लगा, उसका जो हाथ कहाँ पे लगा, इसी बॉयल पे, इसी दाने पे। सुखम सिंह स्क्रीम्ड विद पेन, तो सुखम सिंह चीखा और चिल्लाने लगा किससे, दर्द से। The boil had burst, और ये दाना फट गया। Seeing him flailing with pain I too began to cry. जब मैंने उसको देखा रोते हुए तो मैंने भी रोना शुरू कर दिया। While we cried the teacher was showering abuses on us non stop. जब हम रोते थे जो इस उस्ताद था वो हम पे गाली गलोच बरसने लगा, बहुत ज़्यादा उसने गालियाँ दी हमें। If I repeated his abusive words here, अगर मैं उसकी जो अब्यूसिव वर्ड्स, उसकी जो गाली गलोच यहाँ पे मैं इसका जिक्र करूँ, यहाँ पे मैं लिखूँ, they would smear the nobility of Hindi, तो वो इस हिंदी की बेइज्जती होगी। जो इस आ, हिंदी अदब की जो ये शान थी, हिंदी लैंग्वेज की जो शान थी, वो इससे इन गाली गलोचों से यहाँ पे कम होगी। The ideal image of the teacher that I saw in my childhood has remained indelibly imprinted on my memory. यहाँ पे ओम प्रकाश जी कहते हैं कि जैसे मैंने बचपन में एक उस्ताद को एक्सपीरियंस किया कि उस्ताद कैसा होता है, ठीक है, कि इसका बिहेवियर कैसा होता है, तो वो भी, वो अभी भी मेरे जहन में है। जैसे मैंने, जैसे मैं उस टाइम पर राय रखता था ये उस्ताद कैसा था, वो अभी भी मेरे इस जहन में है, ठीक है। वो कैसे, वो क्या क्या करते थे, वो कैसे हमें ट्रीट करते थे, वो अभी भी मेरे दिमाग में इम्प्रिंट हो चुका है। Whenever someone talks, started talks about a great guru, जब कोई, जब कोई आ, क्या बात करता था किसी एक ग्रेट गुरु की, एक अच्छे उस्ताद की, I remember all those teacher, मुझे वो सब टीचर्स याद आते हैं who used to swear about mothers and sisters, जो हमें माँ और माँ और बहनों की गालियाँ देते थे, गालियाँ सुनाते थे। They used to fondle good looking boys, और वो क्या करते, वो उस्काते थे, मजबूर करते थे, फोंडल करते थे हैंडसम बॉयज़ को, अच्छे दिखने वाले लड़कों को, and invite them to their homes, और उनको कहाँ पे बुलाते थे वो अपने घरों में, एंड सेक्सुअली अब्यूज देम, और उनके साथ बदसलूकी करते थे, उनको सेक्सुअली अब्यूज, अब्यूज़ करते थे, उनको सेक्सुअली हैरस करते थे। तो मुझे अभी भी वही, मैं अभी भी वही राय रखता हूँ एक टीचर के बारे में जो मैं बचपन में रखता था, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें पहुँचाई थी।
उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और इस चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपको कोई क्वेश्चन जहन में आया होगा इस वीडियो के रिलेटेड तो आप वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते।